National Institute of Technology जो कि हर बार NITC नगर जो कि हर बार सुर्खियों में आता है और इस बार फिर सुर्खियों में आया है आपको बताते चले कि कल रात को वॉलीवल मैच होने के बाद बच्चू में यानि कि स्टूडेंस में दो ग्रूप के बीच में हाथा पाई होना शुरू हो जाती है जिस तरीके से volleyball match होता है और उसके बाद दो ग्रूप से यानि कि students के दो ग्रूप से जिनके बीच में हाथा पाई होती है और उसके बाद पांच students यानि कि दो ग्रूप के जो पांच students है वो काफी injured हो जाते है NIT Institute की बात करें तो हर बार वो सुर्खियों पे रहा है इससे पहले कि अगर बात की जाए तो इंडिया पागिस्तान के match के दोरान भी वो सुर्खियों पे रहा और वही पर कल रात की अगर बात करें तो जिस तरीके से वॉलीबल मैच खतम होने के बाद दो ग्रूप के बीच में हाथा पाई होती है और वही पर students की बात करें दूसरे students की बात करें तो काफी panic जो है क्रेट हो जाता है और situation जो है वो out of control हो जाती है जिसके चलते वहां की authorities को पुलिस को बुलाना पड़ता है और पुलिस जो है वो मामला सुलजाती है लेकिन पुलिस ने साफतोर पर ये भी कहा है कि कही ना कहीं इंसिचूट को एक सावधानी जो है नियम जो है वो बदलने होंगे एक सायम जो है वो create करना होगा जिसके चल सब्सक्राफ होती है और ऐसे कई सारे मामले जो है जिनमें सुर्खियों पर निटी इंसिचूट जो है वो रह चुका है और वही पर कल रात की बात करें तो जिस तरीके से वालीवाल मैच होता है और वालीवाल मैच खटम होने के बाद यानि की शाम को दो ग्रुप की बात करें तो जिस तरीके से मैंने पहले कहा कि हर बार ये इंसिचूट जो है शिनगर इंसिचूट हर बार सुर्खियों में राता है फिरो मैच की बात करें या फिर भारत के अलग अलग स्टेट से आने वाले बच्चे जो हाँ पर पढ़ते हैं उनको लेके बात करें हर चोजह वो शिनगर रह था इंसिचूट जो है वो सुर्कियों पर आता है हरा जो भार निकलकर सामने आ रही है की पांच स्टूडंस दो ग्रूपस के पांच स्टूडंस जो है वो काफी इंजड हुए है रहन के दोरां नजब ुसट्वरू जो है मारे तो 앤 falar जो है